नमस्कार राजनामा टीवी पर आपका स्वाकत है मैं प्रिया आपके साथ आईए देखते हैं देश्विदेश की प्रमोख खबरे इंडी को अब फ्यूल चार्च नहीं वसुलेगा घटेगा किराया यूपी आई बड़े व्याप्यारियों को देना पड़ सकता है शुल्क पीम ने की समंदर में स्नॉर्कलिंग लक्ष दिप हमारी विरासत जो रोमान चाहते हैं उनके लिस्ट में ये होना चाहिए एडी पर सरगर्मी केजरिवाल को चोथा संबन जल्द भेजेगी एजेंसी आंदर सीम की बहन शर्मीला कॉंग्रेस में शामिल भाई जगन के सीर से मिले इरान में इसलामिक स्टेट ने ली बम धमाकों की जिम्मेदारी सो लोगों की मोत हुई कश्मीर का सुरक्षा प्लान दो होजा 24 पूछ राजोरी में सक्री 25 से 30 आतंकियों के खात्मे की तैयारी अमेरिका में फैसला सुना रही महिला जज़ पर कुदा आरोपी जज़ को हलकी चोटाई अब नेपाल से बिजली खरिच सकेगी भारतिये कमपनिया यूएई में 13 फरवरी को पिये मोदी की सभा चौदा को मंदिर का उद्गाटन करेंगे कतर में अपील के लिए आठ भारतियों के पास साहट दिन फ्रांस में भारी बारिश के करण नदी का इस्तर बढ़ा शहर में पानी भने से घर इसमारक डुबे ब्रिटेन में रीशी सुनक का संकेत 2024 की दूसरी छे माई में हो सकते हैं आम 24 घंटे बाद हजार से जादा गाड़ियों को निकाला इन और में भरी भीड में भाजपा कारेकरता की चाकु घूप कर हत्या संदहियों में भाजपा भार्शत का भती जाबी बाकी की तमाम खबरों के लिए राजनमा टीवी के साथ थन्यवाद